हर्याणा के रोहतक में मंगलवा रात को दिल्ली से कुरुछेतर जाने वाली ट्रेन को यात्रियों ने रोक दिया यात्रियों की मांग थी कि ट्रेन को लोकल स्टेशनों पर भी रोका जाए ट्रेन के घंटे तक स्टेशन पर खड़ी रही महौल बिगरता देख रेलवे पुलिस को भी बुलाना पड़ा पुलिस ने यात्रीयों को समझाने का प्रयास किया ताकि ट्रेक खोल दे और ट्रेन चले यात्रीयों ने कहा कि दिल्ली से कुरुचेतर जाने वाली पेसंजर ट्रेन को एक्सप्रस कर दिया जाए जिसके कारण लोकल रूट पर वह नहीं रुपती इसको दोबारा से पैसंजर किया जाए वही रत की गई ट्रेनों का संचालन भी किया जाए और यात्रियों के सुविधा को देखते हुए रेलवे दौरा कदा मुठाए जानी चाहिए यात्रियों ने कहा कि ट्रेन उपलब्द नहीं होने के कारण करीब 5 गुना अधिक किराया देना पड़ता है जहां ट्रेन में यात्रिया का पास एक तरफ का 9 रुपए किराया पड़ता है वही अगर प्राइवेट वहनों या बसों में सफर किया जाता है तो उन्हें 50 रुप इसके कारण ट्रेनों में प्रति दिन यात्रा करने वाले यात्रियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है वही समय पर ट्रेन नहीं मिलने से यात्री देरी से घर पहुचते हैं यात्रियों ने बताय कि दिल्ली से चल कर कुरुछेद्र जाने वाली ट्रेन पहले उठानी परती है यातरी प्रावीर ने कहा कि समय पर ट्रेन नहीं मिलने के कारण वे घर भी नहीं पहुच पाती है जिन लोगों की छुट्टी साड़े 5 बजे होती है वे लोग रात साड़े 8 बजे तक इंतजार करते हैं ताकि ट्रेन मिल जाए सुभा एक ट्रेन 6 बजे आती वे वापस रात को 10 बजे पहुचता है ऐसे में यातरी करें तो क्या करें यातरी विवेक ने बटाए कि दिल्ली से कुरुचेतर जा रही एक्सप्रस को करीब पौने एक घंटे तक रोग कर रखा इस दोरान कोई भी रेलवे का अधिकारी तक नहीं आया जो यातरियों की ब यातरी वापस कर दी जो अमने लोकल स्टेशना अन इतनी प्रेशानी हो रही है बहुत ज्यादा जिसकी जुटी साथे पास बजे हुआ है वो बंदा साथे आपको तक वेट कर रहे हाड़े तो किस करा किस तरह बंदा जावा करा आप आपको तक वेट करेंगे वें सभेरे किस ताइम बंदा निकला करता है तो कितने टाइम से रुकी एट रहे है तो कोई भी अधिकारी नहीं है रेलवे का मुच्छ भी नहीं है कोई भी सिंगल बंदा नहीं है